Welcome Shilpi Ki Duniya. अगर आप नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं बनाने जा रही हूँ DalSagga कहते हैं, वैसे bihariyon का ये soup भी कह सकते हैं इसको। आप इसको बथुए के साग को मैंने अच्छे से धो करके कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा कट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि bathua का saag जो है वो तुरंत गल जाता है। किसी भी साग में अगर हम bathua का saag mix करके साग बनाते हैं तो साग बहुत जल्दी पक जाता है, तो इसे गलाने के भी काम आता है। बथुआ के साग को कच्चा चबाने से दांतों की बदबू भी दूर होती है, दांतों की हर समस्या बथुआ के साग से दूर होती है, कब्ज़ दूर होती है, भूख को बढ़ाता है, पाचन शक्ति मजबूत करता है, पीलिया जॉन्डिस में भी फ़ायदेमंद है, खून साफ करता है, ख़त्म कीड़ा करता है, पेट में अगर कीड़ा है तो उसको भी ख़त्म कर देता है। दाल, जैसे दाल बनाते हैं, मैंने आ, मसूर की दाल लिया है, हल्दी डाला है उसमें, बथुआ और पानी, हल्दी और नमक डाल के मैं प्रेशर कुकर में सीटी लगा लूँगी। मसूर का दाल जो है वो नॉर्मल दाल जैसे हम सीटी लगाते हैं उतना ही में पक जाएगा और साग भी उसके साथ मिक्स हो जाएगा। तो देखिए हमारा मसूर का दाल, मसूर के दाल जो है ना वो सबसे ज़्यादा दाल तो फ़ायदा करता ही है और स्किन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है मसूर का दाल। तो देखिए हमारा पाँच सीटी में दाल कम पक गया है। देखिए मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। देखिए जब तक प्रेशर कुकर का सीटी जो है अपने आप ना खुले तब तक हम इसे नहीं खोलेंगे। तो एक बार उसका वो स्टीम जो है वो निकल जाए फिर मैं इसे खोल के दिखा रही दिखाई हूँ आपको। दाल बन गया है। अब मैं इसको खूब सारा लहसुन डाल के छौंक लगाऊंगी इसमें। अब थोड़ी सी तेल, सरसों तेल, इसका जो ये बहुत सारा लहसुन डाल के इसको बनाते हैं ना, द, दाल साग, DalSagga कहते हैं बिहार में लोग। जीरा, जैसे आ, दाल को नॉर्मली छोंकते हैं वैसे ही छोंकेंगे, बट इसमें थोड़ा जीरा और सबसे ज़्यादा लहसुन ज़्यादा होगा। लहस लहसुन ज़्यादा होगा तो ठंड का मौसम है, लहसुन तो खाना भी चाहिए ठंड के मौसम में, शरीर गर्म करेगा। तो इसमें खूब सारा लहसुन डालेंगे और उसके बाद बिहारी soup पी के हम लोग दिखाएंगे। देखिए आप लोग भी बनाइए। DalSagga जो है वो रोटी के साथ भी अच्छा लगता है, पराठे के साथ भी। देखिए मैंने खूब सारा लहसुन डाला है, दो लाल मिर्च, और इससे अब मैं छौंक लगाऊंगी। ये लहसुन जो है ना अच्छे से जब तक नहीं पके तब तक इसको पकाना है। तो अच्छे से पकना चाहिए लहसुन, तभी इसमें अच्छा फ्लेवर आएगा दाल में। बस इसका जो श्रृंगार कहते हैं ना वो लहसुन से ही होगा। तो लहसुन को अच्छे से पका दें।
देखिए लहसुन जो है वो पक चुका है, एकदम गोल्डन। जब तक गोल्डन ये ना हो, फ्राई नहीं हो लहसुन, तब तक उसको पकाना है। लहसुन पक गया है, देखिए दाल बन चुका है दाल। तो अब इसमें छौंक लगाइए, एकदम गर्मा गर्म DalSaga बिहारी soup रेडी है हमारा। अब ये छौंका गया है। ये तीन नॉर्मल तीन आदमी के लिए मैंने बनाया, आप अपने हिसाब से जितना बनाएंगे। दाल डालते हैं और साग डाल के बनाइए। अब इसमें मैं थोड़ा सा बटर डाली हूँ फ्लेवर के लिए, और अच्छा फ्लेवर आएगा बटर डालने के बाद। तो देखिए DalSaga रेडी है और इसको पीजिए, बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत अच्छा लगेगा पीने में ये। और ठंड के दिनों में ठंड को भी बहुत मज़ा आएगा गरम गरम पीने में बिहारी सूप घर में, और कोई नुकसान नहीं, सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। और घर पे बनाइए, बहुत जल्दी बन जाएगा, झटपट बन के रेडी है हमारा दाल साग। और खाइए बिहारी सूप, बहुत टेस्टी है। आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों का दल DalSaga जो है वो रेडी हो गया और कैसा बना है ये। Thank you so much. आप लोग मेरे चैनल को यूं ही देखते रहिए और सब्सक्राइब और सबसे पहले लाइक करना मत भूलिएगा।